कर semble हैं विभात करेंगे रूवल फोर कंस्रुक्टीं कहार्टर कांस्था इन्ड》 कि देखिए और इसके परदे हम लोग बात करते हैं रूपर कांस्रुक्टिंग थे युवि небारा है थे डिशेलव और बॉसक्राथम के भारे कि किसी character को हम consistent कैसे बना सकते हैं और ऊसको treat कर सकते हैं इसमें क्या होता है सिए इसमें क्या होता है पहला कि कर्पार्ट इजंगिल अलपेट ए सिंगिल इंग्षिण symbol enclosed within single inverted commas, मतलब क्या हुआ कि single alphabet मतलब suppose कि जो माल लिजए आपने कहा किसे ऐसे आपने लिखा A, जिसको आपने क्या किया, single commas में ऐसे कर दिया, तो ये character constant हो गया, या दूसरी example आपको दें कि single digit जैसे आपने 3 लिखा, अब 3 को अगर आपने ऐसे quotes में कर दिया, ऐसे single commas, तो ये character constant हो गया, या कोई special symbol है, भाल लिजए, ठीक है, सबोस किजिए, ये special symbol है dollar, और इसको आपने single commas में cover कर दिया, तो ये फिर क्या हो जाएगा, ये आपका एक character constant हो जाएगा, character constant, पहली जी, अब second उस पर आजाएए, कि both the inverted commas should point to the left, for example, is a valid character constant, whereas is not, अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों जो commas हैं, यानि ये जो commas हमें लगाए हैं, ये दोनों left side ही mention होने चाहिए, मतलब अगर आपने सब्सक्राइब कि ये character constant बनाया और comma यू लगा है, तो तो ये ठीक है, left side, और अगर आपने माने जी ये लिया और एक इस तरह है, दूसरा इस तरह है, तो ये गलत है, जोनी both the inverted commas should point to the left, ये बहुत important point है, ध्यान रखिएगा, कि दोनों comma जो है, वो left की तरफ point करने चाहिए, this is very important, this is very important, third क्या है, कि कोई भी character constant जो है आपका, ठीक है, उसमें आप कोई भी keyword वो नहीं use करें, जैसे keyword को अभी आगे पढ़ाएंगे, मदलब no keyword is allowed, ठीक है न, इसका मदलब कि अगर आपको character constant बनाना है, तो आपको mainly ये rules का ध्यान रखना, पहला कि कोई भी character है या digit है या special symbol है, उसको अगर आप comma में cover कर देंगे, तो character constant हो जाएगा, और comma लगाने का तरीका ये, कि दोनों comma जो है, वो left की side में ही indicate होने चाहिए, पॉइंट करने चाहिए, अगर आप ऐसे normal जैसे हम लगाते हैं, English लिखते हैं, माली जो पी लिखा है, एक यू लगाया, दूसरा यू लगाया, तो ये character constant नहीं होगा, अगर आपने पी लिया है character constant बनाने के लिए, बता दिया, पिछले lecture में और बाकी जो बच आता है आज की lecture में, अब आ जाईए, types of c variables में, types of c variables, ठीक है, इसमें क्या होता है, कि particular type of variable can hold only the same type of constant, बतलब की अगर variable का आपने type define कर दिया है, तो वो उसी तरह की values को hold करेगा, ठीक है, बतलब अगर आपने माल लिजे का integer variable, तो वो integer constant को अपने पास लेगा, real variable तो वो real constant को लेगा, character value वो character constant को अपने पास store करेगा, इसका मदलब the rules for constructing different type of constants are different, यह हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है, तो ऐसे ही आपके जो variable होते हैं, वो भी आप define कर सकते हैं, integer variable, तो जो integer values को लेगा, real variable, जो real constants को लेगा, और character variable, जो character values को ही लेगा, character constant को और integer constant, real constant, character constant, यह हम उपर पढ़ चुके हैं, ठीक, तो चुकी इन तीनों के rules अलगते हैं, रही, integer constants के, real constants के, character constants के, अचुकी यह इनी को accept करेगा, इसलिए integer variable के rule, real variable के loop, rule और character variable के rule भी अलग-अलग होते हैं, ठीक है, अब पहले सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, rules for constructing variable names, मतलब आप अपने प्रोग्राम में variable मान रहे हैं कोई, तो इसको आप variable मान सकते हैं, तो देखें, पहला जो rule है, वो यह है कि, first one is, a variable name is any combination of 1 to 31 alphabets, digits, or underscores, ठीक है, मतलब variable name जो है आपका, variable name, वो कोई भी combination हो सकता है, एक से लेकर 31 alphabets का, digits का, और underscores का, यानि कि एक से 31 combination हो सकता है, alphabet, digits, and underscores, इनका यूज करके आप variable मरा सकते हैं, सेकेंड़ी क्या कराई कि, कुछ compiler जो है, allow करते है variable length, whose length would be up to 247 character, still it would be safer to stick to the rule of 31, मतलब कुछ compiler जो है, variable length, variable name की length है, वो अप टू, 247 character तक भी allow करते हैं, लेकिन आपने एक compiler पर इस्तेमाल की, अपना प्रोग्राम रन कराया, सब्सक्राइब बढ़िया चल रहा है, दूसरे पर कराया नहीं कर रहा है, तो इससे अच्छा है, पर 31 तक ही रखिए, इसके बाहर न जाएगे, खीक, अब उसके बाद क्या होता है, कि एक simple convention जो है, कोई rule तो नहीं है, इक convention यह है कि variable name हमेशा चोटे से चोटा रखा जाता है, ज्यादा बड़ा आप variable name रखेंगे, तो unnecessary उसमें typing error होने के chances रहते हैं, इसलिए जितने चोटे जितने कम letters में काम हो जाए, उतना ही बड़ा variable name रखा जाता है, पहरा rule तो यह हो गया, दूसरा क्या है, कि the first character in the variable name must be an alphabet और underscore, जो पहला character है, first character in a variable name, वो क्या होना चाहिए, वो या तो alphabet हो, मतलब digit नहीं हो सकता है, alphabet हो, या underscore हो, यह नहीं कि आपने माल यह कोई variable, आप आपने name बनाया कि ऐसे one a g, this is a variable name, यह गलत हो जाएगा, one शुरू में बीच में हो सकता, आपने a one g बनाया, यह हो सकता है, आपने underscore a g बनाया, यह हो सकता है, लेकिन digit शुरू में नहीं हो सकता, यह ध्यान लखिएगा, second क्या कह रहा है, third, no commas and blanks are allowed within a variable name, अमाल यह आपने कोई variable name इस तरह बनाया है, जैसे हमने कहा कि इसे class student, ठीक है, उसको हमने refer करना, हमने कहा कि, ऐसे बना दिया हमने, इसे cla, और फिर space दे दिया, student, ऐसे, या हमने बना दिया, cla, student, ना तो यह space allow हो है variable name में, ना यह comma allow हो है, अंडर इसकोर allow होता है, ठीक है, यानि अगर इसको आप ऐसे बनाएंगे, cla underscore student, तो यह तो acceptable है, लेकिन यह दोनो acceptable नहीं है, ठीक है, इसलिए करते हैं कि, no comma are blanks are allowed in variable name, अब उसके बाद next आप आजाईए, next rule पे, fourth point हो गया, no special symbol other than underscore can be used in variable name, यह अपने शुरू में बता जाता है कि, variable name में underscore कोई और special symbol जैसे dollar हो गया, hash हो गया, greater than sign, less than sign, exclamatory sign, तमाम है special symbol, तो underscore के लावा और कोई allowed नहीं होता है, ठीक है, only underscore is allowed in the special symbol, ठीक, अब कुछ example अगर हम लोग बात करें, variable name की, तो देखिए, जैसे हमने कहा है, suppose कीज़े, si underscore int, यह ठीक है, हमने कहा, m dot hra, यह, sorry, underscore, यह भी ठीक है, हमने कह, pop underscore e underscore 89, यह भी ठीक है, इस तरह से आप different variables के name को, design कर सकते हैं, अब इसमें क्या चीज़ है, कि देखिए, since the maximum allowable length of a variable name is 31 character, and enormous number of variables names can be constructed, अब देखिए, क्या कहना चाहरा है, कि हमारे पास variable length, variable name की, जो length है, वो कितनी allowed है, 31 character, इसका मतलब, ठीक है, कि आप इनके different, और mutation combination से, आप, कितने ज्यादा variable name, design कर सकते हैं, कोई problem नहीं आईगी, clear, लेकिन generally क्या होता है, अब देखिए, कोई rule नहीं है, लेकिन generally, अब यह आपको programming point of view से बता रहा है, generally, जो variable name रखाया था, it is a good practice to exploit this abundant choice in naming variables by using meaningful variable names. Meaningful variable name का मनलब क्या हुआ, वही जो इसे अभी हमनों बात कर रहते हैं कि मान लीजे हम किसी class के, किसी student के बारे में हम refer करना चाह रहा है, ठीक है, तो हम अगर relevant, वैसे तो आप कहेंगे जरह हम इसको a underscore b बना ले हाँ, ठीक है, आप कहेंगे जरह हम a b बना ले तो भी ठीक है, आप कहेंगे जरह हम इसको z y बना ले तो भी ठीक है, लेकिन, एक अच्छा जो programmer होता है, वो हमेशा जिसको उस variable से जिसको हम represent कर रहे हैं, उससे relevant नेम ही रखता है, जैसे class student, अब या तो आप आपने कहांगे, ऐसे बना ले सर class underscore student, तो देखेंगे टेक्निकली तो यह साही है, कोई रह नहीं आएगी, लेकिन इतने बड़े variable नेम नहीं रखते जागे हैं, जैसे रखेंगे कोई दिक्कत नहीं है, तो आप कहांगे किजिए आप इसको c underscore stu कर लिए, stu, c underscore stu, क्या होगा, आपको reference भी जाएगा, भाई class student, या जैसे किसी employee की salary के बारे में बात कर लिए, उससे कोई program मनाना है, तो हमने इसको, आप कहेंगे सर इस केवल पी रख लें, वो भी रखीजे, लेकिन एक जो अच्छी tendency है, जो general good practice है, वो यह है कि अगर employee salary को आपको indicate करना है, तो आप क्या कीजिए, आप ऐसे रखेंगे, आपने का EMP, यह employee हो गया, underscore salary का SAL हो गया, हो गया काम, या आपने EMP ले लिए employee के लिए, underscore केवल S कर दिय अब यह हम आपको general convention बता रहे है, एक good practice बता रहे है, कि programming, एक अच्छा programmer किन चीजों का ध्यान रखता है, ठीक है ना, तो यह हो गया आपका rules for constructing variable length, आपको यह clear हो गया हो गया, कोई confusion, कोई doubt, कोई चीज नहीं clear हो, तो please mention कीजे, और अगर video content पसंद आ रहा है, see programming, बहुत बढ़िया subject है, इसको अच्छे से पढ़िए, और कोई problem हो, तो mention कीजे, और अगर video content पसंद आ रहा है, तो please video को share कीजे, like कीजे, आपसे request है, channel को subscribe जरूब कीजे, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को share कीजे, ताकि और सब का भी फ च़्गूग।